आकाशवाणी Bhopal से प्रस्तुत हैं प्रादेशिक समाचार। नमस्कार, समाचारों के साथ मैं संयुक्ता बनर्जी। पहले मुख्य समाचार। छठा अंतर्राष्ट्रीय योग दिवस आज प्रधानमंत्री ने अपने संदेश में कहा, योग की ताकत से कोरोना को हराने में मिलेगी मदद। प्रदेश में भी उत्साह से लोग घर पर परिवार के साथ कर रहे हैं योग। कोविड नाइन्टीन के सक्रिय प्रकरणों में आई कमी, प्रदेश आठवें से तेरहवें स्थान पर पहुँचा। बीस जुलाई से शुरू होगा विधानसभा का सत्र और हमारी विशेष श्रृंखला अच्छी खबर के पचासवें अंक में आज सुनिए उमरिया के अनूठे रक्तांजलि अभियान पर खास रिपोर्ट। अब समाचार विस्तार से। छठा अंतर्राष्ट्रीय योग दिवस आज मनाया जा रहा है। योग दिवस आयोजन की शुरुआत प्रधानमंत्री NarendraModi के संदेश के साथ हुई। प्रधानमंत्री ने लोगों से घर पर रहकर सुरक्षित दूरी बनाए रखते हुए परिवार के साथ योग करने की अपील की है। उन्होंने कहा कि रोग प्रतिरोधक क्षमता बढ़ाने में योग की महत्वपूर्ण भूमिका है और इससे शारीरिक और मानसिक आरोग्य प्राप्त किया जा सकता है।
जो दूरियों को खत्म करे वही तो योग है। एक ऊर्जा का संचार होता है। ये भावात्मक योग का भी दिन है।
इससे पहले योग दिवस पर सार्वजनिक स्थल पर सामूहिक कार्यक्रमों का आयोजन होता रहा है, लेकिन इस साल कोविड नाइन्टीन के कारण लोगों को घर पर ही रहकर योग दिवस में भाग लेने को कहा गया है। प्रदेश में भी योग दिवस पर आज सामूहिक कार्यक्रम आयोजित नहीं किए गए हैं। हालाँकि दूरदर्शन पर मुख्य कार्यक्रम आयोजित किया जा रहा है। इस अवसर पर Indore में ऑनलाइन योग पर केंद्रित विशेष सत्र का आयोजन किया गया, जिसमें हजारों लोग घर में रहकर ही शामिल हुए। पेश है एक रिपोर्ट।
Indore में आयोजित इस विशेष ऑनलाइन योग सत्र में स्वामी रामदेव ने कोरोना से बचने के मंत्र बताए और अपनी प्रतिरोधक क्षमता बढ़ाने के सरल तरीके भी सिखाए। कल हुए इस कार्यक्रम में दस हजार छह सौ अड़तालीस लोगों ने एक साथ ऑनलाइन योग किया, जो अपने आप में एक रिकॉर्ड है। उधर मुख्यमंत्री ShivrajSinghChouhan ने योग दिवस पर अपने संदेश में कहा कि आज कोरोना के संकट के समय योग अधिक महत्वपूर्ण हो गया है, क्योंकि यह शरीर को स्वस्थ रखने और प्रतिरोधक क्षमता को बढ़ाने में भी मददगार है। संजीव शर्मा, आकाशवाणी समाचार, Bhopal.
धार से हमारे संवाददाता ने बताया है कि जिले में भी अंतर्राष्ट्रीय योग दिवस उत्साह के साथ मनाया जा रहा है। धार के रहने वाले अंतर्राष्ट्रीय बैडमिंटन खिलाड़ी सौरभ वर्मा ने लोगों से घरों में रहकर योग करने की अपील की है।
कोरोना संकट में योग का काफ़ी योगदान मैं समझता हूँ कि होगा, क्योंकि अगर आपको इम्यूनिटी बढ़ानी है और अपने आप को स्वस्थ रखना है और इस बीमारी से बचना है तो योग एक ऐसी चीज़ है जो आपको काफ़ी मदद करेगी।
जूडो में लगातार तीन अंतर्राष्ट्रीय गोल्ड मेडल और एक सिल्वर मेडल जीतने वाली Jabalpur की दिव्यांग खिलाड़ी जानकी गौर विपरीत परिस्थितियों में बच्चों को योग सिखा रही हैं।
हर बच्चों को मैंने खिलाना चाहती हूँ कि मैं मेरे जैसे आगे और बढ़े। नॉर्मल बच्चों को मैं योग सिखाती हूँ और ब्लाइंड बच्चों को जूडो सिखाती हूँ।
उधर नरसिंहपुर में आर्ट ऑफ लिविंग संस्था द्वारा कोरोना संकट के बीच पुलिस, स्वास्थ्यकर्मी और पत्रकारों को तनाव मुक्त रहने के लिए ऑनलाइन हैप्पीनेस प्रोग्राम आयोजित किए गए। पत्रकार अनुज ममार ने बताया कि योग से तनाव को कम करने में मदद मिली है।
लॉकडाउन के दौरान हम लोगों ने यह हैप्पीनेस कार्यक्रम ऑनलाइन प्रशिक्षण हमने चार दिन का लिया था। कोरोना संक्रमण काल में हमने इस समय का सदुपयोग करके और बहुत कुछ इससे सीखा है।
Gwalior कलेक्टर कौशलेन्द्र विक्रम सिंह ने लोगों से घरों में रहकर योग करने की अपील की है। मंडला, शिवपुरी, मुरैना, भिंड, रायसेन, रतलाम, मंदसौर, गुना, सागर सहित सभी जिलों में लोग सोशल डिस्टेंसिंग का पालन करते हुए घरों से ही योग दिवस कार्यक्रम में शामिल हो रहे हैं। मुख्यमंत्री ShivrajSinghChouhan ने कहा है कि देश के बड़े प्रांतों में एक्टिव प्रकरण की दृष्टि से Madhyapradesh की स्थिति बेहतर है। एक्टिव मामलों में प्रदेश आठवें से तेरहवें क्रम में पहुंच गया है, यानी कि Madhyapradesh में कोरोना वायरस तेजी से नियंत्रित हो रहा है। मुख्यमंत्री कल कोरोना की स्थिति की समीक्षा कर रहे थे। बैठक में अपर मुख्य सचिव स्वास्थ्य मोहम्मद सुलेमान ने बताया कि प्रदेश में खंडवा मेडिकल कॉलेज में रिकवरी रेट सर्वाधिक बानवे दशमलव आठ तीन प्रतिशत है। Indore से हमारे संवाददाता ने बताया है कि पिछले चौबीस घंटों के दौरान जिले में इकतालीस नए मरीजों के साथ संक्रमितों की संख्या अब चार हजार तीन सौ उनतीस हो गई है। इनमें से तीन हजार एक सौ पिचासी लोग स्वस्थ होकर घर लौट चुके हैं। वहीं उज्जैन में कल छह मरीजों के स्वस्थ होने पर उन्हें अस्पताल से छुट्टी दी गई। जिले में अब तक छह सौ उनासी लोग कोरोना को हरा चुके हैं। खरगोन में बीस नए मरीजों के साथ संक्रमितों की तादाद दो सौ उनसठ हो गई है। Jabalpur में नौ नए संक्रमितों का पता चला है। इनमें तीन सेना के जवान भी शामिल हैं। उधर मुरैना में चार लोग पॉजिटिव मिले हैं, जिससे कुल मरीजों की संख्या एक सौ इकसठ हो गई है। शिवपुरी में भी एक और कोरोना पॉजिटिव सामने आया है।
ये समाचार आप आकाशवाणी Bhopal से सुन रहे हैं। हमारे समाचारों को अब आप कभी भी और कहीं भी अपनी सुविधा के अनुसार सुन सकते हैं। ये समाचार बुलेटिन यूट्यूब, ट्विटर और फेसबुक पर AIR News Bhopal page पर सुने जा सकते हैं। इसके अलावा आप हमारी website news on A I R dot com पर या AIR News ऐप पर भी समाचार सुन सकते हैं।
ब्रेक के बाद समाचारों में एक बार फिर आपका स्वागत है। राज्य विधानसभा का सत्र 20 जुलाई से शुरू होगा, जिसमें महत्वपूर्ण शासकीय विधि विषयक और वित्तीय कार्य संपादित किए जाएंगे।
विधानसभा के प्रमुख सचिव एपी सिंह ने बताया कि सत्र के दौरान सदन की पांच बैठकें होंगी। इस संबंध में अधिसूचना जारी कर दी गई है। आज वलयाकार सूर्य ग्रहण होगा। ये एक बड़ी खगोलीय घटना है। इस वर्ष का पहला सूर्य ग्रहण ग्रीष्म अयनकाल में हो रहा है, जो कि उत्तरी गोलार्ध में सबसे लंबा दिन होता है। होशंगाबाद में कोरोना संक्रमण को देखते हुए जिले में सामूहिक स्नान पर पूर्णतः प्रतिबंध लगाया गया है। Jabalpur में नर्मदा और उज्जैन में क्षिप्रा नदी में लोग नदी में स्नान नहीं कर पाएंगे। सिवनी में लोगों से सूर्य ग्रहण को सेफ्टी ग्लास के साथ देखने को कहा गया है। उधर संध्याकालीन आरती के बाद कल सूतक लगने से Indore के खजराना गणेश सहित अधिकांश मंदिरों के पट बंद कर दिए गए। हमारी विशेष श्रृंखला अच्छी खबर के पचासवें अंक में सुनिए उमरिया में शुरू हुए अनूठे रक्तांजलि अभियान पर खास रिपोर्ट। अच्छी खबर में आप हर रविवार रूबरू होते हैं प्रदेश के किसी भी इलाके की उस खबर से जो सकारात्मक है और समाज को दिशा देने में मददगार हो सकती है।
कोरोना संकट काल में लॉकडाउन के दौरान आम लोग घरों से बाहर नहीं निकल सके और गंभीर बीमारियों से परेशान मरीजों के लिए रक्त की कमी की स्थिति बन गई। चूंकि रक्तदाता रक्तदान नहीं कर पा रहे थे, इसलिए ब्लड बैंक में भी खून की कमी हो गई। कई मरीजों ने तो जीवन की आस ही छोड़ दी थी। ऐसे में रक्तांजलि अभियान के जरिए उमरिया पुलिस ने मदद के लिए हाथ बढ़ाया। पुलिस अधीक्षक सचिन शर्मा ने आकाशवाणी को बताया कि कैसे उमरिया पुलिस ने इस अभियान की शुरुआत की।
कोरोना काल में काफ़ी लोग भयव्याप्त थे कि क्या वो अस्पताल जाने जाते हैं तो सुरक्षित रहेंगे या नहीं। तो ऐसे में रक्त की या फिर ब्लड डोनर्स की काफ़ी कमी अस्पतालों में आ गई। इसी के तहत हम लोगों ने रक्तांजलि मुहिम लॉन्च की। हमने एक व्हाट्सएप ग्रुप बनाया, अस्पताल से समन्वय स्थापित किया और काफ़ी लोगों तक इस मुहिम को पहुंचाया। इसमें लगभग 20 से 25 पुलिस कर्मचारियों ने अलग अलग लोगों को जिनको खून की आवश्यकता थी जाके डोनेट किया और इस मुहिम को सफल बनाया।
रक्तदान कर एक एनीमिक बच्चे की जान बचाने वाली महिला सब इंस्पेक्टर वर्षा बेगा ने बताया कि रक्तदान सबसे बड़ा दान है।
रक्तांजलि अभियान के तहत हमने भी रक्त डोनेट किया और हम समझते हैं कि रक्तदान जो है वो महादान है।
वहीं खून की अत्यधिक कमी के कारण जीवन मृत्यु से संघर्ष कर रही 45 वर्षीय राजकली यादव को भी उमरिया पुलिस की इस पहल से जीवन दान मिला।
अब मेरे को खून की कमी थी, मैं खून की कमी से बीमार रहती थी। मेरे को पुलिस वाला खून दिया, मैं इससे ठीक हो गई, उनको मैं धन्यवाद देती हूँ।
कोरोना संकट की इस घड़ी में पुलिस पहले ही दिन रात एक कर लोगों को नियमों का पालन कराकर कोरोना संक्रमण से बचाने की कोशिश में लगी हुई है। ऐसे व्यस्त दौर में वक्त निकालकर रक्तांजलि जैसा अनुकरणीय अभियान चलाना वाकई काबिल तारीफ है। उमरिया से संतोष गुप्ता की रिपोर्ट के साथ समाचार कक्ष से मैं राशिद अहमद खान।
राज्य शासन ने कल भारतीय प्रशासनिक सेवा के अधिकारियों के तबादला और पदस्थापना आदेश जारी किए हैं। केंद्रीय प्रतिनियुक्ति से लौटने के बाद राधेश्याम जुलानिया को माध्यमिक शिक्षा मंडल का अध्यक्ष बनाया गया। अभी तक मंडल की अध्यक्ष रही सलीना सिंह को प्रोफेशनल एग्जामिनेशन बोर्ड का अध्यक्ष पदस्थ किया गया है। Madhyapradesh राज्य बीज और फार्म विकास निगम Bhopal के प्रबंध संचालक सूफिया फारूकी वली को संचालक प्रोफेशनल एग्जामिनेशन बोर्ड और प्रबंध संचालक Madhyapradesh राज्य बीज एवं फार्म विकास निगम की अतिरिक्त ज़िम्मेदारी दी गई है। देवास के अपर कलेक्टर नरेंद्र कुमार सूर्यवंशी को चिकित्सा शिक्षा विभाग में उप सचिव पदस्थ किया गया है और चिकित्सा शिक्षा विभाग के उप सचिव सोमेश मिश्रा को बड़वानी जिला पंचायत में मुख्य कार्यपालन अधिकारी बनाया गया है। अब कुछ समाचार संक्षेप में। प्रधानमंत्री गरीब कल्याण योजना अभियान के तहत कटनी ज़िले में बत्तीस हज़ार प्रवासी मजदूरों को रोज़गार मुहैया कराया जाएगा। संभागायुक्त ने कल रतलाम में कोरोना की संक्रमण की स्थिति की समीक्षा की। सागर कलेक्टर ने कहा है, फ़िलहाल ज़िले में टोटल लॉकडाउन लागू नहीं किया जाएगा। निवाड़ी में कल दुकानदारों और ग्राहकों को मास्क लगाने और सोशल डिस्टेंसिंग का पालन करने की अपील की गई और नीमच ज़िले में कल कई स्थानों पर तेज बारिश हुई, जिससे लोगों को गर्मी से राहत मिली है। अंत में बुलेटिन के मुख्य समाचार एक बार फिर। छठा अंतर्राष्ट्रीय योग दिवस आज प्रधानमंत्री ने अपने संदेश में कहा, योग की ताकत से कोरोना को हराने में मिलेगी मदद। प्रदेश में भी उत्साह से लोग घर पर परिवार के साथ कर रहे हैं योग। कोविड नाइन्टीन के सक्रिय प्रकरणों में आई कमी, प्रदेश आठवें से तेरहवें स्थान पर पहुँचा। बीस जुलाई से शुरू होगा विधानसभा का सत्र और हमारी विशेष श्रृंखला अच्छी खबर के पचासवें अंक में आपने सुनी उमरिया के अनूठे रक्तांजलि अभियान पर खास रिपोर्ट। इस बुलेटिन में इतना ही। घर में रहिए, सुरक्षित रहिए और सुनते रहिए आकाशवाणी।